आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वीवो फ़ोन में नेटवर्क प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। यानी कि अगर आपको भी वीवो के फ़ोन में नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है, नेटवर्क नहीं आ रहे हैं आपके यहाँ पे, या तो नो सर्विस दिखा रहा है या इमरजेंसी कॉल दिखा रहा है, तो इसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या तरीके हैं, आइए जानते हैं। पहला और नॉर्मल तरीका है, आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करिए, यानी कि रीस्टार्ट कर दीजिए, आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। अगर ये तरीका काम ना करे या आप कर चुके हो पहले, तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। यहाँ पे आपको मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इस पे टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा SIM card and mobile network, इस पे टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा सिम वन और सिम टू। अगर आपको दोनों सिम में दिक्कत आ रही है तो मेरा बताया गया तरीका आप दोनों सिम में यूज़ करें, वरना एक सिम में भी कर सकते हैं। मैं सिम नंबर वन पे टच करता हूँ। सबसे पहले आपका ये चालू होना चाहिए, यानी दोनों सिम अनेबल होनी चाहिए। मैं इसे चालू करता हूँ। यहाँ पे आपको मिलेगा रोमिंग, ये आपका चालू होना चाहिए, इससे भी फ़र्क पड़ जाता है। यहाँ पे आपको मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पर टच करें, ये आपका फोर जी होना चाहिए। और अगर आपके फ़ोन में फाइव जी होता है तो आप फाइव जी करके देख सकते हैं, शायद आपका काम बन जाए। फोर जी कर रखा है मैंने पहले से ही। यहाँ पे आपको मिलेगा ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क, ये आपका चालू होना चाहिए। एक्सेस पॉइंट नेम, यहाँ पे इसकी सेटिंग मत छेड़िएगा, ये आपको मिलेगा यहाँ पे वोल्टी, इसे चालू करिए, आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। वैसे हमारे नेटवर्क आ गए हैं, आप देख सकते हैं वोडाफोन दिखा रहा है यानी वी आई। पर अगर आपकी दिक्कत फिर भी ठीक नहीं होती है तो एक लास्ट तरीका है, आपको सेटिंग में जाना है, सबसे लास्ट में जाना है, आपको मिलेगा यहाँ पे सिस्टम, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा रीसेट ऑप्शन, ये देख सकते हैं, इस पर टच करें। चिंता ना करें, आपको कोई डेटा डिलीट नहीं होएगा। आपको मिलेगा reset wifi mobile and Bluetooth, इस पर टच करें और रीसेट सेटिंग कर दीजिए। इस पेज का ध्यान रखिएगा, ऐसा ही पेज होना चाहिए। आपकी सेटिंग रीसेट हो जाएगी और आपको जो भी दिक्कत आ रही होगी नेटवर्क को लेके वो ठीक हो जाएगी। वीडियो पसंद आई लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।